एप्पल ने iPhone Mirroring Feature को ऑन कर दिया है। अगर आपके पास आईफोन 15 है, 14 है तो आप यूज़ कर पाएंगे, लेकिन रिक्वायर है iOS 18 और macOS Sequoia install होना चाहिए। तो 15 प्रो मैक्स हर किसी के पास तो नहीं है, तो मैं 14 के अंदर आपको दिखाता हूँ। और 15 प्रो मैक्स है, 15 है, तो इसके अंदर भी आप एक्टिवेट करा सकते हैं। और एप्पल मिररिंग फीचर को ऑन करने के लिए आपको पहले चेक कर लेना है, जाना है सेटिंग्स, जनरल, और इसके नीचे एप्पल कम्युनिटीज़ के अंदर जाना है। इसके नीचे शो होगा एप्पल मिररिंग और इधर आपको शो होगा आपके मैकबुक, जैसे मेरा मैकबुक शो रहा है। इसके बाद आपको जाना है मैक के अंदर। जैसे मैक के अंदर जाएंगे तो नीचे ही आपको शो होगा एप्पल मिररिंग फीचर। अगर नहीं शो रहे तो लॉन्च पैड में जाके एप्पल मिररिंग को इधर से ऑन कर सकते हैं। इस तरह का इंटरफेस शो होगा, आपको इधर कंटिन्यू करना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपके आईफोन के अंदर एक पासकोड इंटर करने के लिए बोलेगा, जो आपका आईफोन का पासकोड उसे इंटर करना है। इसके बाद जैसे आप पासकोड इंटर कर देंगे आपको इंटरफेस कुछ इस तरह का देखने मिलता है, जो iPhone mirroring ready to use get started, आपको गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो मैक है, मैक के अंदर फिंगर से आपको टच करना है, नहीं तो इसका पासकोड आपको इंटर करना है। पासकोड जैसे इंटर करेंगे इधर आपके फ़ोन के अंदर शो होगा आईफोन यूज़ और इधर लॉक करने के लिए बताएगा, तो आपका आईफोन लॉक करना है। लॉक करने के बाद आपके आईफोन के साथ आप यूज़ कर सकते हैं एप्पल मिररिंग फीचर। इसके बाद मेरे आईफोन के अंदर ये सारे एप्लीकेशन शो होगा। मैं इधर से इसको चेकआउट कर सकता हूँ सेटिंग्स के अंदर जाके, और जैसे मैं मिररिंग के अंदर गया था इधर से बैक करना हो, डिटेल्स चेक करना हो और इससे बैक जाना है तो इधर आपको आना है और इधर आपको ये बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप बाहर जाने का ऑप्शन आपको देखने मिलता है। इधर से आप हर एक काम को ले सकते हैं, जैसे यूट्यूब अगर ऑन करना है तो इधर से यूट्यूब को भी आप चला सकते हैं। तो इधर से मेरा जो वीडियो है मैंने इधर से ऑन कर दिया और इधर से मैं यूट्यूब को भी देख सकता हूँ। अगर मुझे इसको रोटेट करना है तो वो भी पॉसिबल है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो इसका रोटेट का ऑप्शन आ गया। अब इधर से प्ले करके अपना वीडियो को देख सकते हैं। दोबारा अगर आपको रोटेट करना है तो इसके ऊपर क्लिक करके दोबारा स्क्रीन आपका जो है इसी तरह का आ जाएगा। अगर इससे बाहर जाना है, जैसे आपको बताया, फोर डॉट के ऊपर क्लिक कीजिए, बाहर आ जाएगा। इसके बाद अपना जो है कुछ और काम करना चाहते हैं कर सकते हैं, और कुछ मैसेज वगैरह अगर टाइप करके भेजना है तो वो भी भेज सकते हैं। और अगर कॉल करते हैं तो कॉल भी पॉसिबल है, इधर से आप कॉल भी कर सकते हैं किसी को। लेकिन जब मैं कॉल इसके अंदर कर रहा हूँ लेकिन कॉल इसके अंदर रिसीव नहीं हो रहा है, तो एक छोटा सा लैक है। बीटा वर्जन है, हो सकता है इसके अंदर। इसका फाइल को क्लियर करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है, इस तरीके से आप क्लियर कर सकते हैं। अगर गेम खेलना चाहते हैं तो गेम भी इधर से ऑन करके अपना गेम भी खेल सकते हैं। तो भाई इधर से गेम भी मैंने स्टार्ट कर दिया और आराम से गेम भी आप खेल सकते हैं। और इसी के अंदर आप इंस्टाग्राम हो, अपना ट्विटर, अपना फेसबुक जो भी है अब इसके अंदर आप चेकआउट कर सकते हैं अपना एप्पल मिररिंग फीचर के अंदर। और iPhone Mirroring Feature आपके पास 13 है, 14 है, 15 है तो ये कंपेटेबल है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं, जो मैं ऑलरेडी 14 के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। और इसके अंदर ये पॉपअप आएगा, एक नोटिफिकेशन जो iPhone Mirroring Feature को आप यूज़ कर रहे हैं अपने मैकबुक के अंदर। और इसके अंदर कुछ बेसिक सेटिंग्स है। सेटिंग्स करने के लिए जैसे आईफोन के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इधर आपको सेटिंग्स है। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद इसके अंदर क्लियर ही लिखा होगा आस्क एवरी टाइम और नीचे है ऑटोमेटिकली। अगर आप चाहे तो आस्क फॉर टाइम भी कर सकते हैं, आप चाहे तो ऑटोमेटिक भी रख सकते हैं। आस्क एवरी टाइम पे रखने से क्या होगा, जैसे आप iPhone Mirroring को यूज़ करेंगे, मैक को अनलॉक करेंगे, इसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए जो है आपको दोबारा आईफोन के अंदर भी पासकोड इंटर करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास एक से ज़्यादा डिवाइस है, आपके फ़ोन के अंदर एक कनेक्ट नहीं हो रहे, तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स और इधर आपको डेस्कटॉप डार्क मिलता है, इसके ऊपर जाना है। इसके नीचे आपको एक ऑप्शन देखने मिलता है iPhone Mirroring और विजेट का। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे फ़ोन शो हो रहे हैं। तो इधर आपका जो फ़ोन होगा पहले उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट जब करेंगे उस फ़ोन के ऊपर एप्पल मिररिंग फीचर को आप यूज़ कर पाएंगे। और इससे अगर आपको बाहर आना है तो ऊपर जैसे क्लिक करते हैं आपको बाहर आने का ऑप्शन है। अगर इसको कट आउट करना है तो डायरेक्ट इसको क्लोज कर देंगे और इधर से आप क्विट कर देंगे तो बिल्कुल क्लोज हो जाएगा। तो I hope इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। अगर वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.